अब उसकी प्रिती के साथ लवम्मारेज हो जाती है, जिस पर बहु को ना पसंद करते हुए उसकी माँ पूरा समय प्रिती को परेशान करने के तरीके निकालती रहती है। प्रिती, कहा हो? सुबह का नाश्टा दो पेर में खिलाओगी क्या? इसमें प्रिती और प्रतिक ओफिस जाने के लिए तयार हुए कमरे से बाहर आते हैं, जिसे देख सास प्रिती पर भड़कने लगती है। महारानी, तुम सुबह सुबह तयार होकर घर का सारा काम छोड़कर कहा चल दी? जी, वो ओफिस हैं? तुम ओफिस जाओगी, तो घर में जो सफाई नाश्टा खाने का काम है, वो क्या मैं करूंगी? मा, मैंने उसे वादा किया था कि वो जॉब कंचीन्यू कर सकती है। आरे वाद जीवा, दोनों आपस में सला कर फैसले ले लिए, मैं क्या यहाँ बेवकुफ बैठी हूँ? मुझसे पूछना किसीने जरूरी नहीं समझा? ममी, आप फिक्र ना करें, मैं आज जी रेजिगनेशन दे दूँगी। प्रिती ऑफिस के लिए चली जाती है, और अगले दिन से जॉब छोड़ घर के कामों में लग जाती है, लेकिन साथ ही उदास पी रहने लगती है, जिसे देख प्रती को अच्छा नहीं लगता। मुझे पता है, तुम्हें अपनी जॉब कितनी पसंद थी? I'm sorry, प्रिती. हरी, कुछ नहीं होता, बस ममी खुश रहनी चाहिए. अब प्रिती अपनी सास को खुश करने और उनका दिल जीतने की जी तोड़ कोशिश करती रहती है, पर सास कभी उससे सीधे मूँ बात तक नह ने लगते हैं, एक शाम प्रतिक ऑफिस से परेशान घर वापस आता है. मा चाची का फोन आया था, दादी की तप्रित बहुत खराब है, हमें दिल ली जाना होगा. पती की बात सुन, प्रीती तो पैकिंग शुरू भी कर देती है, पर मा वहीं बूत बनी, खड़ी रह जात लगता है, ममी अपनी सास से बहुत प्यार करती है, तभी उनकी बीमार होने की खबर सुन, शौक में आ गई. यह प्यार नहीं परशानी है, तुम तो ऐसे सोचों कि अब से जब तक दिल्ली में हो, तुम्हारे अच्छे दिन शुरू. अच्छा, ऐसा क्या है दिल्ली में? वो तुम्हें कुछी घंटों में पता चल जाएगा? सास के रियाक्शिन और पती के बाद से कन्फ्यूजड प्रीती दोबारा पैकिंग में लग जाती है, जिसके बाद कुछ घंटों का सफर तैकर तीनों दिल्ली पहुँच जाती है, जहां घर के अंदर पहुँचती ही लोगों की भीड देख प्रीती परिशान हो जाती है, ही भगवान इतनी भीड प्रतिक कहीं तुमारी दादी को कुछ हो तो नहीं गया ना? भागल ये भीड नहीं मेरा परिवार है, क्या? इससे तुम परिवार कहते हो? अरे इससे तो जिला घोशित कर देना चाहिए, तु अपना पोर्सनल बिग बॉस बन सकता है? हैरान परिशान प्रीती, परिवार वाले सदमे से बाहर निकले भी नहीं होती, कि सिर पर पल्ला रखे, शांत तरीके से सबके साथ बार्त करते हुए अपनी सास को देख, उसे दूसरा सदमा लग जाता है, हाई राम, ये मम्मी का ऐसा भी कोई रूप है, ये तो मुझे पता ही नहीं था, ये तुम्हारी सास का सिराल है, तब ही प्रतिक की बेहन बोल पड़ती है, यहां आपको ऐसी ऐसी चीजे देखने मिलेंगी, जो सपने में भी सोची नहीं होंगी, हाँ, ये कुछ दिन तो बहुत लग रहे हैं, सब एक साथ दादी के कमरे में जाते हैं, जहां पहुचती ही उसे दादी के आवाज सुनाई देती है, क्यों रे, सास से मिलने की फुरसत मिल गई, दूसरे शेहर जाकर छूट क्या मिली, तुम तो भटकता पंची बन गई, इतने समय में ये तक नहीं पूछा की जिन्दा भी हूँ या मर गई, प्रीती के सास अपनी सास के पैर छूती है, अरे कैसी बात कर रही है मम्मी, आपको तो मेरी उम्र भी लग जाए, अरे बस कर, ये जूटी उम्र देने वाली बातों का दिखावा ना कर, तेरा बस चले न, तो जो मेरी बची कुछी जिन्दगी है, वो भी अभी खतम कर दे, अरे बहु कहा है, इस पर सास प्रीती को दादी से मिलवाती है, दादी प्रीती को बहुत प्यार देती है, क्यों बहु, तेरी ये सास परिशान तो नहीं करती न, अगर करती है तो अभी बता दे, मैं इसकी ट्लास लगा दूँगी, अरे कैसी बात करें है माजी, भला मैं क्यों किसी को परिशान करूंगी, प्रीती अपनी सास का ये रूप एंजॉई कर ही रही होती है, कि तभी चाची बहां आकर प्रीती को अपने साथ ले जाती है, सास की क्लास लगते देख जो खुशी मिल रही थी, वो तुम्हारे चेहरे से साफ पता चल रही थी, इसलिए लिया आई, क्योंकि अगर उन्हें पता चल जाता तो तुम्हारी खैद नहीं थी, थांक्यू चाची जी, चाची और प्रीती घर में जूले पर बैठी, बात कर ही रही होती है, कि उसकी सास भी वहां आ जाती है, मतलब यहां सारा काम बैया करूं, और तुम बैठी हसी ठी ठोली करो, अरे चलो जाओ खाना बनाओ, सास प्रीती को डाट कर काम करने भीज दीती है, जिसे दादीप देख लेती है, और एक बार फिर सास उमा की क्लास लग जाती है, जिसे पूरा परिवार मजे से खड़ा होकर देखने लगता है, क्यों री, मैंने तुझे काम बोला, और तु उस बच्ची को परिशान कर रही है, सास की कोई इज़त रह गई है इस घर ने या नहीं, यहाँ खुद की सास होते हुए भी ज्यादा बड़ी बन रही है, अब, नहीं ममी जी, मैं तो बस थोड़ी मदद के लिए बोल रही थी, सास रसोई में जाकर काम करने लगती है, और दादी प्रीती को लेकर वहाँ से चली जाती है, इसी तरह एक हफता बीच जाता है, जिसमें दादी अपने बहु को डर, इज़त और प्यार का फर्क समझाती रहती है, और प्रीती उसका मजा लेती है, वापस जाते हुए दाद मुझे सकती करनी पड़ती है, लेकिन तुम्हारी बहु अच्छी है, तेरी खुशी के लिए वो अपनी जाब और सपने भी छोड़ कर घर में बैठी है, अपनी बहु के साथ प्यार से रहो, और प्रीती अगर अभी भी तुम्हारी सास परेशान करे ना, तो फिर तुम्हे दें से पता चली गया है कि शिकायत कहा करनी है, हाँ हाँ हाँ